Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज हम ऐसे एंटीबायोटिक के बारे में सीखेंगे कि अगर कोई एंटीबायोटिक काम नहीं कर रहा है तो ये मेडिकेशन ज़रूर से काम करेगी कि जिसका नाम है लिनेज़ोलिड। तो उसकी डिटेल स्टडी करते हैं और जानेंगे कि ये कौन से क्लास का एंटीबायोटिक है, कितने डोज में आप उसको यूज़ कर सकते हैं और किस तरह से ये मेडिकेशन अलग अलग इन्फेक्शंस को ट्रीट करती है। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. सीखे मेडिसिन कोर्स में अलग अलग दवाइयों के बारे में, उनके डोज के बारे में, जैसे हम आज यहाँ पे लिनेज़ोलिड की डिटेल स्टडी करेंगे कि उसका यूज़ जानेंगे हम, उसके डोज के बारे में सीखेंगे, साइड इफेक्ट सीखेंगे, वार्निंग, कॉन्ट्राइंडिकेशन। तो ऐसे ही सीखे बहुत सारी दवाइयों के बारे में डिटेल में मेडिसिन कोर्स में PHARMAROCKS के मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर। तो अगर आपको मेडिसिन कोर्स ज्वाइन करना है तो हमें व्हाट्सएप करें nine zero one six three one two zero two zero पे। हमारी सेकंड चैनल जिसका नाम है अलीसा रॉकिंग टेल्स, उसको भी सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब समझते हैं लिनेज़ोलिड के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम एंटीबायोटिक्स कहते हैं और ये एंटीबैक्टीरियल मेडिकेशंस कही जाती है कि जो ऑक्साजोलिडिनॉन क्लास की एंटीबायोटिक ड्रग है। और उसके बारे में ऐसा कहा जाता है कि अगर कोई एंटीबायोटिक काम नहीं कर रहा है तो ये एंटीबायोटिक ज़रूर से काम करेगा कि जो बैक्टीरिया के अंदर उसके प्रोटीन सिंथेसिस की जो प्रोसेस होती है उसको इनहिबिट करके काम करता है और उसके पास बैक्टीरियोस्टेटिक एक्शन है। और ये ओरली भी इफेक्टिव है, आईवी रूट से भी इफेक्टिव, मतलब कि उसका इंजेक्शन भी आता है और टैबलेट फॉर्म में भी ये अवेलेबल है। और ये मेडिकेशंस क्या करती है कि दूसरे एंटीबायोटिक का समझो कि आपके शरीर में कोई रेजिस्टेंस डेवलप हो गया है या फिर वो एंटीबायोटिक काम नहीं कर रही, तो उस वक्त लिनेज़ोलिड जो है वो ज़रूर से काम करेगी। Because उसकी हम इफेक्टिवनेस हम देखें तो ग्राम पॉजिटिव कोकल और दोनों टाइप के जो बेसिलरी इन्फेक्शन है दोनों में ये इन्फेक्टिव है कि चाहे वो एरोबिक है या फिर अनएरोबिक इन्फेक्शन है आपको। फिर एम आर एस ए जो हम कहते हैं कि methicillin methicillin resistance staphylococcus aureus infection जो कहा जाता है, M R S A infection कहा जाता है। फिर वी आर एस ए infection मतलब कि vancomycin resistance staphylococcus aureus, V R E मतलब कि vancomycin resistance enterococcus and penicillin resistance, मतलब कि ऐसी कंडीशन की जहाँ पे आपको बहुत सारे बैक्टीरियाज का रेजिस्टेंस आपके शरीर में है और जिसके कारण वो एंटीबायोटिक्स आपके लिए काम नहीं करे, तो उस वक्त लिनेज़ोलिड जो है वो काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। जैसे कि अगर आप कल्चर टेस्ट करवाते हैं और पता चलता है कि आपको स्ट्रेप्टोकोकस पायोजेंस का इन्फेक्शन है तो उस वक्त लिनेज़ोलिड आपके लिए बेस्ट रहेगी। सेकंड, स्ट्रेप्टोकोकस विरिडेंस का आपको इन्फेक्शन है, स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया के कारण न्यूमोनिया हो गया है, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस का इन्फेक्शन है, कोरिनेबैक्टीरियम का है, लिस्टेरिया या फिर क्लोस्ट्रीडिया या फिर बैक्टीरियल बैक्टीरिया फ्रेजाइलिस, तो ये सभी बैक्टीरियाज के इन्फेक्शन के सामने लिनेज़ोलिड जो है वो इफेक्टिव साबित होती है। तो उसके यूज़ के बारे में हम देखें तो वो ब्रोंकाइटिस को ट्रीट कर सकता है, लंग इन्फेक्शंस को ट्रीट करेगा, और न्यूमोनिया की कंडीशन है, गोनोरिया है, ईयर में इन्फेक्शन है, आपको थ्रॉट इन्फेक्शन है, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन है, स्किन के इन्फेक्शन है, सॉफ्ट टिश्यूज़ के, जॉइंट, बॉन, तो सभी तरह के नंबर ऑफ बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ट्रीट करता है कि जहाँ पे दूसरे एंटीबायोटिक्स का रेजिस्टेंस डेवलप हुआ है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि हमारे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। टॉपिक पे वापस आते हैं तो लिनेज़ोलिड क्या है और कैसे काम करती है, तो जैसे मैंने आपको आगे भी समझाया है कि सभी बैक्टीरिया को अपने सर्वाइवल के लिए, अपनी ग्रोथ के लिए प्रोटीन का सिंथेसिस करते हैं, बट ये मेडिकेशन क्या करती है, बैक्टीरिया के ग्रोथ को अटका देती है और प्रोटीन सिंथेसिस के प्रोसेस को इनहिबिट करके ये मेडिकेशन उसकी ग्रोथ को कम कर देते हैं कि जिससे आपका इन्फेक्शन जो है वो शरीर में से कम हो जाता है। कि जैसे टेट्रासाइक्लिन्स काम करते हैं, स्ट्रेप्टोमाइसिन काम करते हैं, कानामाइसिन काम करता है, इसी तरह से प्रोटीन सिंथेसिस की एक्टिविटी को इनहिबिट करके लिनेज़ोलिड भी काम करता है। अब उसके डोज के बारे में समझे तो उसका डोज रहता है 600 मिलीग्राम बीडी, मतलब कि 600 मिलीग्राम दिन में और 600 मिलीग्राम रात में, इस तरह से आप ले सकते हैं। मतलब कि दिन में दो बार पेशेंट 600 मिलीग्राम जितना डोज रिसीव कर सकता है मैक्सिमम। बारह सौ मिलीग्राम मतलब कि 1.2 ग्राम पर डे जितना डोज आप आईवी से रिसीव कर सकते हैं या फिर टैबलेट से, या फिर आप उसका सिंगल डोज आईवी इन्फ्यूजन्स भी देख सकते हैं कि जो टू एम जी पर एम एल के तौर पे है और ये टोटल 300 एम एल है। तो एक एम एल के अंदर मेडिकेशन है उसकी दो एम जी, तो अगर आप 300 एम एल जितना इन्फ्यूज़न करते हैं तो टोटल 600 एम जी जितना मेडिकेशन जो है वो पेशेंट को डिलीवर होता है। तो अगर कोई पेशेंट टैबलेट नहीं खा पाता तो उस वक्त उसके लिए ये इंजेक्शन का भी ऑप्शन रहता है कि जो टैब मेडिकेशन ओरली भी इफेक्टिव है और आईवी इंजेक्शन से भी इफेक्टिव है। बट आपको ध्यान ये रखना है कि हाई डोज में उसको कभी भी यूज़ ना करें, बिकॉज उसका कुछ साइड इफेक्ट्स है, जैसे कि पेशेंट को डायरिया हो सकता है, दस्त हो सकता है, सिर दर्द हो सकता है, और नोजिया वॉमिटिंग ये करवा सकती है ये मेडिकेशन, पेट में दर्द हो सकता है। आप अगर ये मेडिकेशन लेते तो आप ऐसा फील करेंगे कि आपका जो टेस्ट जो है वो चेंज हुआ है, स्किन के ऊपर एलर्जिक रिएक्शंस के तौर पे रैशेस हो सकते हैं, ब्लड सेल का काउंट ये मेडिकेशन कम करवा सकती है, मतलब कि डिक्रीज इन ब्लड सेल के उस जिसके अंदर हमारे रेड ब्लड सेल आते हैं, डब्ल्यू बी सी आते हैं एंड प्लेटलेट्स, तो इनके काउंट जो है वो ये मेडिकेशन रिड्यूस करवा सकती है। फिर इचिंग मतलब कि खुजली हो सकती है आपको एलर्जी के तौर पे ये मेडिकेशन लेने के बाद, डिजीनेस जैसा फील करना, आपके माउथ के अंदर वाइट पैचेस बन सकते हैं। फिर वजाइना में इरिटेशन, बर्निंग या फिर खुजली जैसा फील कर सकते हैं। और कई बार ऐसा होता है कि चेंज होता है कलर आपके टंग का या फिर आपके टीथ का, तो ये कुछ साइड इफ़ेक्ट्स डेवलप कर सकती है लिनेज़ोलिड। उसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस देखें तो अगर आपको लिनेज़ोलिड की एलर्जी है तो उसको यूज़ ना करें। फिर अगर आपको डायरिया हुआ है, डायरिया होने का रीज़न क्लोस्ट्रीडियम डिफिसिल बैक्टीरिया है तो उसको यूज़ ना करें। फिर हार्मोन सिक्रेटिंग ट्यूमर है कि जिसको फियोक्रोमोसाइटोमा कहा जाता है, तो ये कंडीशन में आप यूज़ ना करें। फिर आपके शरीर में बहुत ज़्यादा थायराइड हार्मोन्स बन रहे हैं कि जिसको थायरोटॉक्सिकोसिस की कंडीशन कहते हैं, तो तो भी ये मेडिकेशन आप यूज़ ना करें। और आपके शरीर के अंदर सोडियम की मात्रा कम है तो भी लिनेज़ोलिड को यूज़ ना करें। वार्निंग्स की हम बात करें लिनेज़ोलिड की, तो अगर आपको एलर्जी है लिनेज़ोलिड को तो यूज़ ना करें। फिर उसका सेल्फ मेडिकेशन कभी भी ना करें बिकॉज उसके साइड इफ़ेक्ट्स कुछ कॉम्प्लिकेटेड हो सकते हैं। फिर आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को कंसल्ट करें, उसके बाद ही ये मेडिकेशन जो है वो स्टार्ट करें, बिकॉज ये आर एक्स ओनली मतलब कि प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है, तो प्रॉपर आपको फार्मासिस्ट या फिर डॉक्टर की सलाह के अकॉर्डिंग टू ही लेनी चाहिए। और आर एक्स लेबल आप यहाँ पे मेडिकेशंस के ऊपर देख सकते हैं। तो ऐसे ही सीखे डिटेल में किसी भी दवा के बारे में, उसके use, dose, side effect, warning, contraindication, affordable price में एक साल तक। तो मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन करने के लिए हमें व्हाट्सएप करें 9016312020 पे व्हाट्सएप करके आप मेडिसिन कोर्स को एक्सेस कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें। Good luck and all the best.